आइए देखते हैं दो हजार चौबीस बारह राशियों के लिए कैसा होगा। मेष राशि के लिए शुरुआत जो है वो थोड़ी सी टेंशन वाली है, थोड़ा सा संभाल के रहना है आपको। शुरुआत के तीन महीने हो सकता है कि आप परेशान रहें, कुछ चीजें बनते बनते बिगड़ जाएँ, आपके हाथों से चीजें छूट जाए या हो सकता है कोई आपको धोखा दे। अगले तीन महीने आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे क्योंकि आप हर काम को करने के लिए पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट रहेंगे और बाय हुक और क्रुक अपनी सफलताओं को आप हासिल करके रहेंगे। जुलाई, अगस्त, सितंबर का महीना आपके लिए गुड न्यूज लेकर के आया है। आपको कुछ ना कुछ गुड न्यूज जरूर मिलेगी जिससे कि इन तीन महीनों में आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी जो कि आपको आपके गोल्स अचीव करने में हेल्प करेंगी। और आखिरी के तीन महीने आप बहुत कॉन्फिडेंट रहेंगे, बहुत बोल्ड रहेंगे। थोड़ा हार्ड वर्क आपको शायद ज्यादा करना पड़ेगा, लेकिन आप अपने सभी गोल्स को अचीव करने में कामयाब रहेंगे। वृषभ राशि वालों के लिए 2024 का साल थोड़ा सा स्ट्रेस वाला है। इनिशियल तीन महीने तो आपके बहुत अच्छे जाएँगे क्योंकि आप बहुत सारी प्लानिंग करेंगे, बहुत सारी गोल्स सेट करेंगे और बहुत सारे सोशल नेटवर्क क्रिएट करेंगे और आपको फिनेंशियल गेन्स भी होंगे। अगले तीन महीने आपके बहुत बैलेंस्ड रहेंगे, आप थोड़ा स्पिरिचुअल हो जाएँगे, थोड़ा सा सोच समझ करके कदम उठाएँगे, थोड़ा शांत मन से हर चीज को सोचेंगे और सही और गलत का निर्णय लेने के बाद ही आप कोई काम करेंगे। बहुत सारी चीजें हैं जो आपके सामने रिवील हो जाएँगी। जुलाई, अगस्त, सितंबर के महीने में आपके पास वर्कलोड बढ़ जाएगा, बहुत ज्यादा टेंशन हो सकता है आपको काम का काम का प्रेशर बहुत ज्यादा होगा क्योंकि इस दौरान आपके पास काम बहुत ज्यादा होगा करने के लिए। कोई बात ऐसी भी हो सकती है जिसकी वजह से आप थोड़े से दुखी हों या उदास हों। आखिरी के तीन महीने थोड़ा सा संभाल के रहिएगा, कोई आपको बुली कर सकता है, कोई आपको टेंशन दे सकता है, बे, बेकार के you know चीजों में मत पड़िएगा, बहुत सोच समझ करके काम कीजिएगा, अपने मन को स्थिर रखने की कोशिश कीजिएगा, तभी आप इस पीरियड से सक्सेसफुली बाहर निकल पाएँगे। मिथुन राशि वालों के लिए इनिशियल थ्री मंथ्स थोड़े टेंशन वाले हैं, थोड़े चीजें हैं जो आपको परेशान कर रही हैं, कुछ चीजें हैं जो आप करने से घबरा रहे हैं या कुछ पिछली बातें हैं जिसकी वजह से आपने बहुत टेंशन पाल रखा है और आप शायद अपने आप को you know काम करने के योग्य नहीं समझ पा रहे हैं। थोड़ा सा टेंशन वाला पीरियड है इनिशियल थ्री मंथ्स का। उसके बाद के तीन महीने तो आपके बहुत अच्छे जाएँगे, आपके रिलेशनशिप्स बहुत अच्छे रहेंगे आपकी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ। अगर आप शादी योग्य हैं तो हो सकता है आपके जीवन में कोई जीवन साथी आ जाए। अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आपके पार्टनर के साथ आपका ये पीरियड बहुत अच्छा जाएगा, घूमना फिरना, एंजॉय करना और एक दूसरे के बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएँगे आप।
इसके बाद के तीन महीने आप बहुत फोकस्ड रहेंगे अपने काम के प्रति, अपनी फ्यूचर के प्रति। आप अपने फ्यूचर प्लान्स करेंगे और अपने सूझबूझ और तेज बुद्धि के साथ आप वो तीन महीने बहुत अच्छे बिताएँगे। उन तीन महीनों के पीरियड में आप अपनी बुद्धि के कमाल से ही अपने हर चैलेंज को सक्सेसफुली हैंडल कर पाएँगे। और लास्ट के तीन महीने तो आपको कोई ना कोई खुशखबरी जरूर देगा। आपके करियर में कोई ना कोई इंप्रूवमेंट दिख रहा है। अगर आप बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में ग्रोथ है, कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदने का योग भी दिख रहा है। कर्क राशि वालों के लिए इनिशियल इनिशियल थ्री मंथ्स थोड़े भारी हैं, थोड़ा टेंशन है, कुछ उलझने हैं जिसमें आप फंसे हुए हैं, कुछ ऐसे कमिटमेंट्स हैं जिसके अंदर आप फंसे हुए हैं, शायद आप उससे बाहर निकलना चाहते हैं लेकिन कुछ इस तरीके से आपने अपने आप को फंसा रखा है उस काम में, उस कमिटमेंट में कि आपके लिए निकलना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। मगर उसके अगले तीन महीने यानी अप्रैल, मई और जून का महीना आपके लिए बहुत ही अच्छा है। आप अपने हर चीज को कर पाएँगे, आपको गुड न्यूज मिलेगी। अगर आप किसी प्रकार का कोई इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको रिटर्न्स बहुत अच्छे आएँगे, फाइनेंशियल गेन्स बहुत अच्छे से होंगे आपके इस दौरान। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में आप बहुत कॉन्फिडेंट रहेंगे। बहुत सारे चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ सकते हैं इस दौरान, लेकिन आपके कॉन्फिडेंस की वजह से आप हर चैलेंज को बहुत ब्रेवली, बहुत करेजियसली फेस करेंगे और सक्सेसफुल रहेंगे। आखिरी के तीन महीने आप बहुत कॉन्फिडेंट हैं, अपनी बहुत सारी चीजें जो आपने प्लान कर रखी थी उसको अचीव करने में कामयाब हो गए हैं और साल का अंत आपको बहुत सारी गुड न्यूज देकर जाएगा। सिंह राशि वालों के लिए 2024 की शुरुआत तो बहुत ही अच्छी है। पहले के तीन महीने आप जो भी काम करेंगे उसमें सक्सेस हासिल करेंगे। आप बहुत सारी चीजों को एक साथ करने की काबिलियत रखते हैं, मल्टीटास्किंग आप रहेंगे और हर एक टास्क जो आप हैंडल करेंगे उसको बहुत एफिशिएंटली और बहुत सक्सेसफुली हैंडल करेंगे और गोल्स को अचीव करने में कामयाब रहेंगे। अप्रैल, मई और जून के महीने में आप बहुत सारी पार्टीज अटेंड कर सकते हैं, बहुत घूमने जा सकते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जिसका क्रेडिट आपको मिल सकता है। कि बहुत सारे गोल्स अचीव करने में आप सक्सेसफुल हो जाएँगे, आपके टारगेट्स आप अचीव कर पाएँगे और इसकी वजह से आप अपने दोस्तों के साथ बहुत एंजॉय भी करेंगे। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में आप प्लानिंग करेंगे अपने फ्यूचर के लिए, बहुत सारी चीजें प्लान करेंगे, खास करके आपके फाइनेंशियल प्लान्स आप डिजाइन कर सकते हैं, आपके करियर रिलेटेड प्लान्स आप बना सकते हैं। अगर घर में कोई ओकेशन है, कोई शादी योग्य है या किसी प्रकार का कोई प्रोग्राम होने वाला है तो आप उसकी प्लानिंग बहुत अच्छे से कर पाएँगे और सारी चीजों को बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज्ड तरीके से करेंगे। लास्ट के तीन महीने आप थोड़े से उदास रहेंगे, शायद कुछ चीजें हैं जो अभी भी अचीव करना बाकी रह गई हैं और आपको लग रहा है आपका टाइम निकल रहा है।
आप शायद उन गलतियों को याद करने की कोशिश कर रहे हैं जो आपने की हैं, जिसकी वजह से आप कुछ गोल्स को अचीव करने से चूक गए हैं और कोई बात है जिसने आपको परेशान कर रखी है, उन किन्हीं बातों से आप दुखी हैं, शायद आ, किसी के बिछड़ने से या किसी के तकलीफ देने से आप थोड़े से दुखी और थोड़े से उदास हैं। कन्या राशि वालों का 2024 का इनिशियल थ्री मंथ्स थोड़ा सा उदास है, थोड़ा सा दुखी है आप। कोई तो पुरानी बातें हैं जो आपको परेशान कर रही हैं, शायद कुछ चीजें हैं जो आप करना चाहते थे पिछले साल और आप कर नहीं पाए हैं, आप अचीव नहीं कर पाए हैं। आप अपनी अनसक्सेस को सोच सोच करके परेशान हो रहे हैं। थोड़ा सा समय ठहरा हुआ है, मूवमेंट नहीं है इस समय, मगर उदास मत होइए क्योंकि आने वाले तीन महीने आपके लिए बहुत सारा सक्सेस लेकर आए हैं, गुड न्यूज लेकर आया है, फिनेंशियल गेन्स लेकर के आया है। जो भी इन्वेस्टमेंट आप इस दौरान करेंगे उसमें आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। आपको अगर आपने कहीं इन्वेस्ट ऑलरेडी कर रखा है तो आपको बहुत अच्छे इंटरेस्ट मिलेंगे उस मिलेगा उस पे। और किसी भी प्रकार का फाइनेंशियल प्लानिंग इस समय आप करेंगे या करियर रिलेटेड प्लानिंग इस समय आप करेंगे या बिजनेस रिलेटेड प्लानिंग आप इस समय करेंगे, उन सभी चीजों में आपको फाइनेंशियल गेन्स होंगे। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीना आप बहुत सारा रिटर्न्स आएगा आपको। आप कम मेहनत करके बहुत सारा रिटर्न्स पाएँगे। ये तीन महीना आपके फाइनेंशियल गेन्स के लिए एक्सट्रीमली गुड महीना है। आप बहुत कुछ अचीव करेंगे इस महीने में, इन तीन महीनों में। और साल का आखिरी आपको आखिरी समय जो है, लास्ट का तीन महीना आपको बहुत बहुत अच्छा जाएगा। आपने जो भी ड्रीम्स अपने लिए देख रखे हैं, जो भी आपने अपने लिए सोच रखा है, वो सब कुछ अचीव कर लेंगे आप। यानी कि it is going to be a successful period. आप इस पीरियड में हद से ज्यादा सक्सेसफुल रहेंगे। जो भी कंपटीशन एग्जाम्स है या जो भी प्रकार का चैलेंजेस है या ऑफिस का किसी प्रकार का कोई टारगेट है जो आपको अचीव करना है, हर एक चीज आप कर पाएँगे। ये तीन लास्ट के तीन महीने आपको बहुत बहुत अच्छे जाएँगे। इन ऑल तुला राशि के लिए पूरा का पूरा साल बहुत ही बहुत ही अच्छा रहेगा। गोल्डन पीरियड कहते हैं ना, वैसा है ये साल। शुरुआत में ही आपको कोई ना कोई गुड न्यूज मिल जाएगी। पहले तीन महीने तो आप हर एक दिन आपके लिए एक नया सूर्य उदय होगा, एक नया दिन होगा जिसमें कि आप कुछ ना कुछ खुशखबरी से भरा हुआ रहेगा। अगले तीन महीने आप जो काम करेंगे उसमें आपको सफलता हासिल होगी। हर एक चीज को आप सक्सेसफुली अचीव कर पाएँगे। जुलाई, अगस्त, सितंबर के महीने में थोड़ा सा आपको संभाल के रहना है। आप थोड़े you know इतने सब सक्सेस के बाद, इतने सारे टारगेट अचीव कर लेने के बाद, गोल्स को पा लेने के बाद थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएँगे। तो जरा इस पीरियड में अपने कॉन्फिडेंस लेवल को संभालिएगा, अपने आप को संभालिएगा, दूसरों के साथ बहुत रूड बिहेव मत कीजिएगा, थोड़ा सा डाउन टू अर्थ रहिएगा एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली कॉन्फिडेंटली हर काम कीजिएगा, सक्सेसफुल ही रहेंगे आप।
लास्ट के तीन महीने हो सकता है आप एंजॉय करें अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, कहीं बाहर घूमने जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं। आउट ऑफ इंडिया भी जाने की पॉसिबिलिटीज दिख रही है। आप बहुत एंजॉय करेंगे। ये पूरा का पूरा साल आपके लिए गोल्डन पीरियड रहेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए initial three months financial gains का पीरियड है, मगर आप बिल्कुल भी फिजूल खर्च नहीं करेंगे। इन पीरियड में जो भी पैसा आप कमाएँगे उसको आप बहुत सोच समझ करके समझदारी के साथ इन्वेस्ट करेंगे। आपके इन्वेस्टमेंट प्लान्स भी आप ठोक बजा करके ही लेंगे, यानी हर एक पैसा जो आप खर्च करेंगे आप देखेंगे कि वो एक सही डायरेक्शन में जाए और उसके रिजल्ट्स आपको राइट मिले। अप्रैल, मई और जून के महीने में आप हो सकता है बहुत सारी चीजें नई करने की कोशिश करें अपने लाइफ में। कुछ चीजें आप नई शुरुआत करने की कोशिश कर सकते हैं, यानी हो सकता है नई जॉब शुरू करें या किसी नई कॉलेज या इंस्टीट्यूट पे आप एडमिशन लें या आप नया बिजनेस शुरू करने की कोशिश करें। लाइफ में कुछ ना कुछ नया, या कोई नया मेहमान आपके घर में आए या आपके जीवन में कोई नया व्यक्ति प्रवेश करे या आप किसी नए शहर में जाएं, यानी कुछ ना कुछ बदलाव लेकर के आया है ये पीरियड आपके लिए। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में आप बहुत ही ज्यादा एंजॉय करेंगे, because इस पीरियड में आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे आपको उसमें सक्सेस हासिल होगी। आप चाहे मिट्टी बेचने खड़े हो जाए आपको उसमें भी इनकम हो जाएगी, यानी इन अदर वर्ड्स आप उस पीरियड में जो भी काम करेंगे आपकी सूझबूझ और आपकी समझदारी की वजह से आपको उस पीरियड में और आपकी मेहनत की वजह से, आपकी लगन की वजह से आपको उस पीरियड में बहुत अच्छे रिटर्न्स आएंगे। लास्ट के तीन महीने आपको फिनेंशियल गेन्स बता रहे हैं। आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो भी आपको पैसे की you know returns बहुत अच्छे आएंगे। जिस भी फील्ड में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे आपको रिटर्न्स अच्छे आएंगे। इन शॉर्ट आपके लिए 2024 माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। धनुराशि वालों के लिए शुरुआत के जो तीन महीने हैं वो उनके ड्रीम कम ट्रू वाला पीरियड रहेगा। आपने जो जो सपने अपने लिए देख रखे हैं, जो जो प्लान्स अपने लिए बना रखे हैं, जो जो गोल्स अपने लिए सेट कर रखे हैं, इस तीन महीने के पीरियड में आपके वो सारे सपने, आपके वो सारे गोल्स आप अचीव कर पाएंगे। आपका ये बस तीन महीने का पीरियड एक्सीलेंट पीरियड है साल का। इसके बाद आप अगले तीन महीने बहुत एंजॉय करेंगे, फिनेंशियली बहुत साउंड रहेंगे। अगर आपको कोई फैमिली में कोई न्यू मेंबर ज्वाइन होने वाला है तो गुड न्यूज आपको इस महीने, इस इन तीन महीनों के दौरान मिल जाएगी। यानी आप पूरी तरीके सुख चैन की जिंदगी बिताएंगे।
मगर सावधान रहिएगा क्योंकि उसके बाद आने वाले जो तीन महीने हैं, यानी जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में कोई आपका दिल तोड़ सकता है, कोई आपको धोखा दे सकता है, आपको दिल से रिलेटेड कोई बीमारी हो सकती है या ब्लड प्रेशर से रिलेटेड कोई तकलीफ हो सकती है। तो अपने आप को बहुत सावधान रखिएगा। थोड़ी सी भी अगर आपको उलझन महसूस हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाइएगा, बिल्कुल लापरवाही मत कीजिएगा अपने आप से। और अगर आपको आपके आसपास ऐसे लोग दिखते हैं जो आपको धोखा दे सकते हैं, उनसे सावधान रहिएगा, अपने आप को मेंटली स्ट्रांग रखिएगा। लास्ट के तीन महीने आपके करियर रिलेटेड बहुत ही अच्छा पीरियड है। आपको अपने करियर से रिलेटेड कोई ना कोई ग्रोथ या अपॉर्चुनिटी अच्छी दिखाई देगी, जिसकी वजह से आपके करियर में चार चाँद लग जाएँगे। आइए जानते हैं मकर राशि वालों के लिए आने वाला 2024 का साल कैसा रहने वाला है। शुरुआत के तीन महीने आप थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब हो सकते हैं, कुछ चीजें हैं जो आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं, इमोशनली थोड़ा सा आप हर्ट हो सकते हैं किसी के बिहेवियर से, अपनों से शायद थोड़ा सा दूर रहना पड़े और थोड़े से झगड़े भी हो सकते हैं आपके किसी के साथ, थोड़ा ताना तानी भी हो सकती है, कोल्ड वॉर भी हो सकता है। तो पहले के तीन महीने थोड़ा अपने आप को संभाल के रहिएगा, कोई आपको बुली करने की भी कोशिश कर सकता है। आप हर प्रकार की सिचुएशन को अपनी ब्रेवनेस से और अपने you know confidence से अपना आप बाहर निकल सकते हैं। तो अपने आप को थोड़ा सा संभाल के रखिएगा, जिससे कि कोई भी प्रकार की बाहरी चीजें आपको इंटरनली ज्यादा डिस्टर्ब ना करे। उसके बाद के तीन महीने आप शायद कुछ चीजें ऐसी हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जिसको सोचकर आप परेशान हो रहे हैं, अपने आप को तकलीफ दे रहे हैं, इमोशनली थोड़ा सा डाउन है और जीवन में थोड़ा सा ठहराव आ गया है, कोई भी प्रकार की मूवमेंट नहीं हो रही है, आप जहाँ थे वही हैं, कोई नई चीजें, कोई नई अपॉर्चुनिटीज आपको दिखाई नहीं दे रही है, जिसकी वजह से आप थोड़े उदास हैं। जुलाई, अगस्त और सितंबर का महीना आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटीज लेकर के आया है। शायद वो सारे अपॉर्चुनिटीज जिसका आप वेट कर रहे थे, आप इंतजार कर रहे थे, इस दौरान आपके लिए सारे दरवाजे खुल जाएँगे। आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी, जबरदस्त धन प्राप्ति होगी। अगर किसी प्रकार से कोई इन्वेस्टमेंट रिटर्न्स आने वाले हैं तो एक्सीलेंट रिटर्न्स आएँगे। फैमिली में अगर किसी प्रकार की you know property distribution हो रहा है तो आपके हिस्से में बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी आपके हाथ में लगेगी। आप इस दौरान फिनेंशियली बिल्कुल साउंड रहेंगे और लाइफ का हर एक चीज जिसको आप पैसे से खरीद सकते हैं आप उसको एंजॉय कर पाएँगे। 2024 जाते जाते आपको कोई ना कोई गुड न्यूज देके जा रहा है, या तो करियर से रिलेटेड आपको गुड न्यूज मिलेगी या तो आपके बिजनेस में ग्रोथ होगी। मोस्ट इंपॉर्टेंटली गुड न्यूज तो आपको मिलनी ही मिलनी है। तो आखिरी के तीन महीने जो है आप बहुत खुश रहेंगे, बहुत खुशनुमा माहौल रहेगा, आपके आसपास के लोग बहुत पॉजिटिव रहेंगे, इसकी वजह से आपका अप्रोच बहुत पॉजिटिव रहेगा और बहुत पॉसिबल है कि इस दौरान आप ऐसे लोगों से मिलें जिनके मिलने, जिनके साथ मिलने पर आपको बहुत बहुत खुशी महसूस हो। कुंभ राशि वालों के लिए 2024 का साल शुरुआत के दिनों में तो आप थोड़े से कंफ्यूज्ड हैं, थोड़ा सा मन स्थिर नहीं है, आप बहुत बेचैन हैं और किसी भी प्रकार के डिसीजंस लेने के लिए आपको डर लग रहा है। आप फोकस्ड नहीं हो पा रहे हैं किसी एक चीज पे, स्थिरता नहीं आ रही है मन में, मन बहुत चंचल है। बेटर होगा कि इस दौरान अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने पड़ते हैं तो अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल मत कीजिएगा। आपके आसपास जो आप रिलायबल लोग हैं, जिनको आप ट्रस्ट करते हैं, ऐसे लोगों की सलाह से ही किसी भी प्रकार का इंपॉर्टेंट डिसीजन लीजिएगा। अप्रैल में और जून के महीने में आप धन से मालामाल रहेंगे, आपके पास धन की कोई कमी नहीं रहेगी। आप थोड़ा सा दान, धर्म, स्पिरिचुअलिटी में ज्यादा बिलीव करेंगे। इस दौरान आपका झुकाव थोड़ा सा डोनेशंस देने में या दूसरों की मदद करने में, थोड़ा आप दयालु प्रकृति के रहेंगे। इस दौरान आपको दूसरों का दर्द जल्दी दिखाई देगा और आप उनकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। ये तीन महीने आप बहुत ज्यादा इमोशनल और सेंसिटिव रहेंगे। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में आप थोड़ा सावधान रहिएगा। कोई हो सकता है आपके आसपास ऐसे लोग हों जो आपको सोशली डाउन करने की कोशिश कर रहे हों, आपके लिए ऐसा आसपास का माहौल क्रिएट करेंगे, सोशल माहौल, जिससे कि आप कुछ ना कुछ प्रकार का हर्ट हो आपको। जबरदस्त प्लानिंग कर रहे हैं लोग आपके खिलाफ, मगर आपको डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि सारे स्टार्स आपके फेवर में हैं। सामने वाला अपनी प्लानिंग में ज्यादा सक्सेसफुल हो नहीं पाएगा। लेकिन ये तीन महीने आपको सावधान जरूर रहना है। अपनी बातें किसी को ज्यादा रिवील नहीं करनी है, अपने बारे में और अपने प्लान्स के बारे में ज्यादा किसी को बताना नहीं है। थोड़ा सा शांत रह करके और थोड़ा सा इंट्रोवर्ट रह करके काम कीजिएगा। लास्ट के तीन महीने थोड़े टेंशन वाले हैं। थोड़ा हो सकता है आप किसी प्रकार से किसी बात की वजह से आपको चिंता हो, शायद आपके बच्चों की चिंता हो सकती है, पति के हेल्थ की, खुद के हेल्थ की चिंता हो सकती है। थोड़ा सा आसपास का माहौल कुछ ऐसा होगा कि जिसकी वजह से आप थोड़े चिंतित हो सकते हैं। थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब्ड है, मगर आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। ऐसी कोई चीज नहीं होगी जिससे आपको नुकसान हो, क्योंकि इस तीन महीने में अगर परेशानियां आ रही हैं तो साथ ही साथ भगवान की कृपा भी आपके साथ आ रही है। एंजल्स हैं जो आपकी हेल्प करेंगे और आप हर कठिनाई से और हर परेशानी से बहुत आसानी से बाहर निकल जाएंगे। मीन राशि वालों के लिए 2024 की शुरुआत नई न्यू नई सुबह लेकर के आया है, गुड न्यूज लेकर के आया है। अगर आपके परिवार में कोई गुड न्यूज एक्सपेक्टेड है तो हो सकता है कि आपके घर में गुड न्यूज आ जाए। ये तीन महीने में आप किसी नए व्यक्ति से भी मिल सकते हैं, कोई नई शुरुआत कर सकते हैं लाइफ में। ठहरे हुए जीवन में नई सूरज की किरण आने वाली है, यानी आपके लिए बहुत सारी खुशियां, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज एंड बहुत सारी गुड न्यूज की सिचुएशन डेवलप हो रही है ये पहले तीन महीनों में।
अप्रैल में और जून के महीने में आप अपने लिए बहुत सारे प्लान्स बनाएँगे, शायद घूमने जाने के प्लान्स बनाएँ और कुछ प्रॉपर्टी खरीदने के प्लान्स बनाएँ, अपने आप को फेमस करने के या पॉपुलैरिटी गेन करने के प्लान्स बना सकते हैं। अगर आप किसी you know fashion industry में या फिल्म इंडस्ट्री में या एक्टिंग इंडस्ट्री या किसी प्रकार के टैलेंट इंडस्ट्री में हैं तो बहुत पॉसिबल है कि आप अपने गोल्स को अचीव करने के लिए एक ठोस प्लान बनाने में लग जाएँ इस दौरान, जिससे कि आप अपना नाम कर सकें। यानी ये जो तीन महीने हैं वो बेसिकली आपके गोल्स अचीव करने के लिए प्लानिंग करने में निकलेंगे और हर एक प्लान आप बहुत ही सोच समझ करके समझदारी के साथ बनाएँगे। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में बहुत ज्यादा अच्छा महीना है। इस दौरान आपकी सोशल कनेक्टिविटी बहुत अच्छी होगी, आपकी सोशल नेटवर्किंग बहुत अच्छी होगी, आप नए लोगों से जुड़ेंगे और बहुत सारे ऐसे लोगों से जुड़ेंगे जिसकी वजह से कि आपकी पोजीशन सोसाइटी में स्ट्रांग होगी। ये तीन महीने का पीरियड आपकी सोशल नेटवर्क स्ट्रांग बना देगा और आप अपने करियर में बहुत ज्यादा तरक्की भी करेंगे। लास्ट के तीन महीने तो आपके लिए गुड न्यूज लेकर के आया है। आपको डेफिनेटली इन तीन महीनों के दौरान कोई ऐसी गुड न्यूज मिलेगी जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। फिनेंशियल गेन्स होंगे, जो भी इन्वेस्टमेंट्स आपने अभी तक किए हैं उसके रिटर्न्स बहुत अच्छे आएँगे और अगर आपने इस दौरान किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट किया तो फ्यूचर में जाकर के उसके रिटर्न्स बहुत अच्छे आएँगे। बेसिकली ये मही-, ये तीन महीने आपको गुड न्यूज और प्रॉपर्टी रिलेटेड और फिनेंशियल पैसों से रिलेटेड बहुत अच्छा पीरियड रहेगा। डेली प्रिडिक्शंस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा, जिसमें कि जैसे ही मैं डेली प्रिडिक्शंस के वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशंस आ जाए। Thank you.